Welcome to OnlyIAS, स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2022 में। Art & Culture के current affairs के रिवीजन का ये हमारा आठवां लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम अप्रैल महीने के Art & Culture के current affairs को रिवाइज करेंगे।
आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए है कि हमारे पास इस Prelims 2022 के लिए कुछ कोर्सेज हैं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। सबसे पहले इसमें एक Prelims क्रैश कोर्स की बात हो रही है जिसका नाम तेजस है। इसमें आपको 250 प्लस आवर्स के वीडियो लेक्चर्स, इसमें आपके current affairs और स्टैटिक दोनों इंक्लूडेड हैं, काफ़ी सारे टेस्ट फुल लेंथ और सेक्शनल, और वीकेंड डाउट सेशंस वगैरह सब कुछ हैं इसमें। इसमें आपको फ्री सी सैट के क्लासेस और उनके टेस्ट सीरीज भी मिलती है। बट स्टिल अगर आप केवल टेस्ट सीरीज में ज्वाइन करना चाहते हो, आपको वीडियो लेक्चर्स नहीं चाहिए, आपका रिवीजन ऑलरेडी चल रहा है अच्छा, तो आप उसके लिए लास्ट माई लीप ज्वाइन कर सकते हो। इसमें आपके 19 सेक्शनल टेस्ट हैं, 5 current affairs के टेस्ट हैं, 15 फुल लेंथ टेस्ट हैं, 4 सी सैट के टेस्ट हैं। इसको ज्वाइन करने के लिए आप D P P dot only I S dot in पर ज्वाइन कर सकते हो। एट द सेम टाइम एक सी सैट के लिए प्रोग्राम है जो कि ऐसे स्टूडेंट्स को केटर करता है जिनका सी सैट वीक है। तो सी सैट एक्सपर्ट प्रोग्राम आपके सभी सी सैट के टॉपिक्स को कवर करता है वीडियो लेक्चर्स के फॉर्म में, और छोटे-छोटे हैंडआउट्स भी हर लेक्चर के बाद आपको मिलते हैं प्रैक्टिस के लिए, और लास्ट में कुछ फुल लेंथ टेस्ट हैं इसमें। इसके अलावा अगर आप 2023 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप हमारे प्रारंभ बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको एक फुल फाउंडेशन बैच के तरीके से सारी रिक्वायरमेंट्स यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से फुलफिल की जाती है। इसमें वीडियो लेक्चर्स भी हैं, स्टडी मटेरियल्स भी हैं, टेस्ट सीरीज भी हैं, मेंटोरशिप भी है, इंटरव्यू गाइडेंस भी है, सब कुछ इसमें आपको मिलेगा। अगर आप इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हो तो आप video dot only I S dot in पे विजिट करो। याद रखना कि तेजस प्रोग्राम के लिए भी आपको video dot only I S dot in पर ही विजिट करना है। अगर आपको कोई भी डाउट आता है इन सभी बैचेस से रिलेटेड तो आप हमें सिंपली इस नंबर पर कॉल कर सकते हो या फिर info at the rate only I S dot com पर हमें मेल ड्रॉप भी कर सकते हो। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं।
तालिबान के रिजीम ने अभी हाल ही में ये बोला कि वो एंशिएंट बुद्धा के जो स्टैचू हैं मेस एनिक में, उसे प्रिजर्व करेंगे, प्रोटेक्ट करेंगे। फर्दर जो एक कॉपर माइन की साइट है वहां पर भी जो भी बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर्स वगैरह हैं उन्हें बचाया जाएगा। वो उम्मीद कर रहे हैं कि उस रीजन में उन्हें चाइनीज इन्वेस्टमेंट भी मिलेगा। तो ये एक पॉजिटिव बात है कि एटलीस्ट वो इस बार उतनी होस्टाइल नहीं है बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर को लेकर जितना वो पिछली बार थे। हालांकि पिछली बार भी उन्होंने एश्योर किया था कि वो ऐसा नहीं करेंगे, डिस्पाइट उसके उन्होंने जो बामियान की मूर्तियां थी उनको डिस्ट्रॉय किया था। जो बामियान वैली है वो हिंदुकुश माउंटेन्स के बीच में आपको मिलेगा, रिवर बामियान के पास में। ये पहले सिल्क रूट का भी हिस्सा हुआ करता था और कमर्शियल कल्चरल एक्सचेंज का सेंटर हुआ करता था। बामियान के बुद्धास की जो मूर्तियां हुआ करती थी वो गुप्ता, ससैनियन और हेलेनिस्टिक, हेलेनिस्टिक यानी कि ग्रीक जो स्टाइल्स हैं उनका एक मिक्सचर हुआ करती थी। ये मान्यता थी कि जो बामियान बुद्धा की मूर्तियां हैं वो फिफ्थ सेंचुरी एडी के आसपास बनाई गई थी और एक समय में ये दुनिया की सबसे लंबी बुद्धा की मूर्तियां हुआ करती थी। इन्हें सालसाल और समम के नाम से पुकारा जाता था। सालसाल का मतलब ये होता है लाइट जो यूनिवर्स से आती हो, और समामा का मतलब होता था क्वीन मदर। यूनेस्को ने 2003 में इसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी इंक्लूड किया और प्रिजर्व करने की कोशिश कर रहे हैं।
मेस एनक की बात करें तो ये आप देखिए जो लोकेशन है, यहाँ जो लोकेशन मैं आपको दिखा रहा हूँ ये मेस एनक की है, ठीक है। यहाँ पर भी ये लोकेशन आपको काबुल के नजदीक में मिलेगी। ये बेसिकली आपको काबुल से 40 किलोमीटर साउथ ईस्ट में मिलेगा, जो लोगर प्रोविंस है वहां पे बैरन रीजन है। अफगानिस्तान की सबसे बड़ी कॉपर डिपॉजिट आपको यहीं पे मिलेगी। यहाँ पे 400 बुद्धा के स्टैचूज भी हैं, स्तूपाज हैं, 40 हेक्टेयर या 100 एकड़ का एरिया है एक मोनेस्ट्री कॉम्प्लेक्स का। तो यहाँ को भी प्रिजर्व करने की, इस रीजन को भी प्रिजर्व करने की जरूरत तो है ही। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल मातृभूमि शो के बारे में है। मातृभूमि शो को अभी लाल किला के प्रेमाइस में ऑर्गेनाइज किया गया। यहाँ पे एक्चुअली में प्रोजेक्शन मैपिंग के माध्यम से शोकेस किया गया जो इंडिया का कल्चर है, म्यूजिक है, उसके बेसिस पे साउंड एंड म्यूजिक का इस्तेमाल करके जो कल्चर है उसे पोर्ट्रे किया गया। भारत भाग्य विधाता, ये रेड फोर्ट फेस्टिवल है, उसी के हिस्से के तौर पे ये मातृभूमि शो ऑर्गेनाइज किया गया। इनफैक्ट अभी मातृभूमि शो वहां पे साल भर होगा, तो अगर किसी को देखना है तो जाके देख सकता है। रेड फोर्ट फेस्टिवल भारत भाग्य विधाता ये मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर आजादी का अमृत महोत्सव के तहत ऑर्गेनाइज करवा रहा है। पर्पज यही है कि इंडिया की जो रिच हिस्ट्री है, आर्ट, हेरिटेज, कल्चर, क्यूजीन और बहुत सारी चीजें हैं, उनको लोगों को दिखाया जाए। मैं आपको बता दूं कि डालमिया भारत ग्रुप यानी कि डीबीजी ने जो अडॉप्ट हेरिटेज प्रोजेक्ट है उसके तहत लाल किला को अडॉप्ट कर रखा है, तो उसके डेवलपमेंट के लिए या वहां पर कुछ भी जो एक्टिविटीज होती हैं उसमें वो शामिल होते हैं। अडॉप्ट हेरिटेज प्रोजेक्ट 2017 में लॉन्च किया गया था। मिनिस्ट्री इन्वॉल्व थी ministry of tourism, culture, archaeological survey of India और स्टेट यूटी की गवर्नमेंट, जहां पे जो वेरियस मॉन्यूमेंट्स हैं उनको कोई एक जो कॉर्पोरेशन ग्रुप है वो ले लेता है या अडॉप्ट कर लेता है, वो वहां पे कुछ एडवर्टीजमेंट कर सकते हैं, उसके प्रिजर्वेशन के लिए काम करते हैं। तो जो लाल किला है वो डालमिया ग्रुप के पास है। ये इसके माध्यम से जो भी एमिनिटीज एंड फैसिलिटीज हैं उस हेरिटेज या नेचुरल टूरिस्ट साइट पे उसको डेवलप करते हैं, सैनिटेशन वगैरह या फिर जो टॉयलेट एंड ऑल है उसको वो सही करते हैं। उन्हें मॉन्यूमेंट मित्रास कहा जाता है जो इसमें शामिल होते हैं।
हमारा next article geo heritage sites के बारे में है। हाल ही में जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने आइडेंटिफाई कर लिया है दो नई जियोलॉजिकल हेरिटेज साइट्स को। जियोलॉजिकल हेरिटेज साइट्स को डिक्लेयर करने का राइट इंडिया में जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के पास ही होता है और इन दोनों साइट्स के एडिशन के बाद भारत में जो जियोलॉजिकल हेरिटेज साइट्स हैं या फिर आप इन्हें शॉर्ट में जियो हेरिटेज साइट बोल सकते हैं, इनकी संख्या बढ़ के हो गई है 34। तो पहले ये 34, 32 हुआ करता था और ये दो नई साइट्स जो ऐड की गई हैं ये मिलने के बाद बन चुकी हैं 34। जियो हेरिटेज साइट्स ऐसी साइट्स को कहा जाता है जिनकी कुछ जियोलॉजिकल वैल्यू हो, वो कल्चरल फॉर्म में सिग्निफिकेंट हो, रिसर्च एंड डेवलपमेंट के पर्सपेक्टिव से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो, अर्थ के इवोल्यूशन या अर्थ की हिस्ट्री को लेकर हमें अच्छी जानकारी देते हो। ऐसी साइट्स को हम जियो हेरिटेज साइट के तौर पर रिकॉग्नाइज कर लेते हैं। Geological survey of India parent body होती है ऐसी साइट्स को रिकॉग्नाइज करने को लेकर। वो एफर्ट्स लगाते हैं कि ऐसी साइट्स को ना केवल आइडेंटिफाई किया जाए बल्कि प्रोटेक्ट भी किया जाए।
जो अभी दो नई साइट्स आइडेंटिफाई की गई हैं उनमें एक तो है शिवालिक फॉसिल पार्क जो कि आपको मिलेगा हिमाचल प्रदेश में, और दूसरा है डोलोमाइट या लाइमस्टोन ऑफ बक्सा फॉर्मेशन। यहां पर आपको जो स्ट्रे-, अ, स्ट्रोमेटोलाइट है वो मिलेंगे। स्ट्रोमेटोलाइट जो होते हैं वो बेसिकली लाइमस्टोन जो होता है, लाइमस्टोन का लेयर डिपॉजिट होता है, लाइमस्टोन परत दर परत जमता चला जाता है, उसे ही स्ट्रोमेटोलाइट कहा जाता है। ये बेसिकली ग्रीन और ये जो ब्लू ग्रीन एल्गी होते हैं वही इसे कैटलाइज करते हैं इस प्रकार के फॉर्मेशन को बनने को लेकर। तो जो शिवालिक फॉसिल पार्क है, पार्क है वो तो हिमाचल प्रदेश में है। यहाँ पर हमें जो वर्टिब्रेट्स फॉसिल्स होते हैं, मतलब रीढ़ की हड्डी वाले जो जीव होते हैं, उनके कई सारे फॉसिल्स का कलेक्शन मिला हुआ है, जो कि प्लियो या प्लेस्टोसीन जो एज है उस समय का बताया जा रहा है। फर्दर ये जो डिपॉजिट है यहाँ पर हमें एक लीनियर, नैरो लीनियर डिप्रेशन मिला है, एक गड्ढेनुमा आकृति मिली है जिसे फोर डीप नाम दिया गया है। बात करते हैं सेकंड वाले का, that is stromatolite bearing dolomite. ये आपको मिलेगा सिक्किम में, और ये एक रेयर एग्जांपल हमें देता है सिक्किम हिमालयाज में अर्ली लाइफ का, कि यहाँ पे लाइफ की शुरुआत होती कैसे है, ठीक है।
नेक्स्ट आर्टिकल शेड्यूल्ड ट्राइब्स के स्टेटस के बारे में है। लोकसभा में हाल ही में एक बिल पास करके कॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्डर को अमेंड करके जो दारलोंग ट्राइबल क्लैन है त्रिपुरा का, उसे शेड्यूल्ड ट्राइब में शामिल कर दिया गया है। बात करते हैं शेड्यूल्ड ट्राइब्स के बारे में। सेंसस 1931 के अकॉर्डिंग शेड्यूल्ड ट्राइब, जिसे बैकवर्ड ट्राइब के नाम से भी पुकारा गया है, वो या तो एक्सक्लूडेड रहे हैं मेन स्ट्रीम Society से या फिर पार्शियली एक्सक्लूडेड रहे हैं। वो कभी भी मेन स्ट्रीम Society का हिस्सा नहीं बन पाए। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 ने फॉर द फर्स्ट टाइम जो भी रिप्रेजेंटेटिव्स इन ट्राइबल ग्रुप से आए उन्हें बैकवर्ड ट्राइब्स का रिप्रेजेंटेटिव इस प्रकार से संबोधित किया गया प्रोविंशियल असेंबलीज में। तो ये समझ में आया कि ऐसे लोगों को बैकवर्ड ट्राइब इस शब्दावली से रिकॉग्नाइज किया जाने लगा। कॉन्स्टिट्यूशन में ये क्राइटेरिया नहीं दिया गया है कि आखिर हम शेड्यूल्ड ट्राइब को कैसे रिकॉग्नाइज करेंगे, इसीलिए काफी हद तक 1931 की डेफिनेशन को ही आजादी के बाद इस्तेमाल किया गया। आर्टिकल 366 का क्लॉज 25 है, जहां पे यह तो नहीं बताया गया कि शेड्यूल्ड ट्राइब कौन होगा, रेदर वहां पे प्रोसेस बताया गया है कि आखिर शेड्यूल्ड ट्राइब को कैसे डिक्लेयर किया जाएगा। शेड्यूल्ड ट्राइब का मतलब आर्टिकल 342 के तहत यह है कि शेड्यूल्ड ट्राइब ऐसी ट्राइब्स या ट्राइबल कम्युनिटीज या फिर पार्ट ऑफ ग्रुप जो कि आर्टिकल 342 के तहत शेड्यूल्ड ट्राइब है। तो आर्टिकल 366 क्लॉज 25 में यह नहीं बताया गया कि शेड्यूल्ड ट्राइब कौन है, बल्कि यह कह दिया गया कि आर्टिकल 342 के तहत जो शेड्यूल्ड ट्राइब है वही शेड्यूल्ड ट्राइब है। अब मामला आता है आर्टिकल 342 में क्या है, तो आर्टिकल 342 में भी नहीं बताया गया है कि शेड्यूल्ड ट्राइब कौन होगा, रादर यह बताया गया है कि उन्हें कैसे रिकॉग्नाइज किया जाएगा। आर्टिकल 342 का जो क्लॉज 1 है वो ये बोलता है कि प्रेसिडेंट किसी स्टेट या यूटी के रेस्पेक्ट में अगर वो स्टेट का मामला है तो वहां के गवर्नर के साथ कंसल्ट कर, करने के बाद एक पब्लिक नोटिफिकेशन के माध्यम से किसी ट्राइब, ट्राइबल कम्युनिटी या पार्ट ऑफ ग्रुप किसी ट्राइब के भीतर ही उन्हें शेड्यूल ट्राइब का दर्जा दे सकते हैं किसी भी स्टेट या यूटी में। तो कुल मिलाकर शेड्यूल ट्राइब कौन होगा ये तो नहीं बताया है, कैसे बनाएंगे ये बता दिया गया है आर्टिकल 342 क्लॉज 1 में। आर्टिकल 366 का क्लॉज 25 तो कुछ बताता ही नहीं है, सिंपली यही बोलता है कि आर्टिकल 342 के क्लॉज 1 में जो शेड्यूल ट्राइब है वही शेड्यूल ट्राइब है। तो मतलब ऐसा ही है सिस्टम, जान लीजिए आप। वर्तमान में 705 ट्राइब्स हैं जिन्हें नोटिफाई किया गया है, जिनमें सबसे बड़ी संख्या आपको मिलेगी ओडिशा में, जो हमारी पांचवी अनुसूची यानी कि फिफ्थ शेड्यूल है। वो शेड्यूल एरियाज और schedule tribe, I repeat, schedule areas और शेड्यूल ट्राइब के एडमिनिस्ट्रेशन और कंट्रोल की बात करता है, जिनमें चार राज्य शामिल नहीं है, आसाम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम। इन चार राज्यों की बात नहीं की गई है, बाकी जो राज्य जहां पर ये ट्राइब्स पाई जाती हैं उन्हें कवर किया गया है। इन्हें इसलिए कवर नहीं किया गया है पांचवी अनुसूची में बिकॉज इनके लिए विशेष प्रावधान है छठी अनुसूची में, जहां पे ट्राइबल एरियाज के एडमिनिस्ट्रेशन की बात की गई है, जहां पर स्पेशल फोकस है इन चार राज्यों पर, आसाम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। अब ये बात करते हैं दारलांग कम्युनिटी के बारे में। ये त्रिपुरा के बिलोंग करने वाली एक ट्राइबल कम्युनिटी है जिसकी पॉपुलेशन लगभग 11,000 के आसपास है। हालांकि इनमें एजुकेशन सिस्टम और कल्चरल एक्टिविटीज काफी बढ़िया हैं, इसीलिए लोकल एडमिनिस्ट्रेशन में ये लोग आपको सीनियर पोजीशन पे भी मिल जाएंगे। हमारा जो एक क्वेश्चन है, ट्राइब्स वगैरह पे प्रश्न पूछे जाते हैं, यही जस्टिफाई करने के लिए इस क्वेश्चन को यहाँ पे रखा गया है। 2014 में देखिए प्रश्न आया था कि चांगपा कम्युनिटी जो इंडिया की है उसके बारे में स्टेटमेंट आप कंसीडर करिए। ये उत्तराखंड से बिलोंग करते हैं, ये पश्मीना गोट पालते हैं और उनसे ऊन निकालते हैं। तीसरा, ये शेड्यूल ट्राइब की कैटेगरी में आते हैं। आप देख रहे हैं कि एक ट्राइब से कौन सी इंफॉर्मेशन आपके लिए काम की है। पहली बात, वो कहाँ के हैं, उनकी स्पेसिफिकेशन क्या है, वो शेड्यूल ट्राइब है या नहीं, अगर किसी कम्युनिटी की हम बात कर रहे हैं तो ये प्रश्न है। अब देखिए, ये पहला स्टेटमेंट तो गलत है बिकॉज जो चांगपा ट्राइब के लोग हैं वो आपको मिलते हैं लद्दाख में, और आपको वैसे भी अंदाजा लगा लेना चाहिए कि बेसिकली अगर हम बात कर रहे हैं पश्मीना गोट की, वूल की, तो जम्मू कश्मीर या जो लद्दाख का रीजन है वहीं पर बेसिकली तैयार किया जाता है। तो पश्मीना गोट या पश्मीना वूल जो है वो उत्तराखंड में नहीं मिलेगा आपको, बहुत बड़े स्केल पे नहीं मिलेगा। एंड that is the reason कि ये स्टेटमेंट आप एलिमिनेट कर सकते थे। बाकी दूसरा और तीसरा स्टेटमेंट आपके लिए करेक्ट है, तो बी निकल के आएगा आंसर 2 एंड 3। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल एक पेंटिंग के बारे में है जिसका टाइटल है बैटल ऑफ पोलिलूर। ये पेंटिंग अभी हाल ही में न्यूज में देखी गई है। टीपू सुल्तान जो कि आर्ट के पैटर्न के रूप में जाने जाते हैं, उन्होंने इस पेंटिंग को बनवाया था। ये 32 फुट लंबी मोन्यूमेंटल पेंटिंग है जिसमें बैटल ऑफ पोलिलूर को डिपिक्ट किया गया है। वो बैटल जिसमें मैसूर की आर्मी जिसे लीड कर रहे थे हैदर अली, वहां के शासक, और उनके बेटे टीपू सुल्तान, उन्होंने बैटल ऑफ पोलिलूर, जिसे बैटल ऑफ पेराम्बकम के नाम से भी पुकारा जाता है, 1780 में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को हरा दिया था। टीपू सुल्तान ने इस पेंटिंग को मुराल पेंटिंग के फॉर्म में 1784 में बनवाया था। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल गुड़ी पड़वा के बारे में है। गुड़ी पड़वा जिसे चैत्र शुक्लादि, उगाड़ी, गुड़ी पड़वा, चेती चांद, नवरेह या फिर साजिबू चैरोबा इस नाम से पुकारा जाता है। कई सारे नाम है इसके अलग अलग रीजन में। स्प्रिंग फेस्टिवल होता है, मराठी या कोंकणी हिंदूज का ये नया साल होता है। हालांकि कई सारे अन्य रीजन में भी लोग इसे नए साल के रूप में
कमेमोरेट करते हैं। महाराष्ट्र, गोवा और जो यूटी है दमन की, वहां पर इसे बहुत ही बड़े स्केल पे चैत्र महीने के पहले दिन पर, जिसे लूनी सोलर मेथड जो है हिंदू कैलेंडर का, उसके अनुसार ये साल का पहला दिन होता है, उसी ओकेशन पे इस फेस्टिवल को मनाया जाता है। पडवा या फिर पाडवो, ये संस्कृत वर्ड प्रतिपद से निकला है, जिसका मतलब होता है लूनर फोर्टनाइट का पहला दिन, और इसे साल का पहला दिन मानते हैं। यहाँ पे कलरफुल फ्लोर डेकोरेशन होता है, रंगोली वगैरह बनाई जाती है, स्पेशल गुधी ध्वज एक तैयार किया जाता है, मतलब एक झंडा होता है, उस झंडे पर माला चढ़ा दी जाती है, नीम के पत्ते लगाए जाते हैं, एक कलश उसके ऊपर टांग दिया जाता है। इस प्रकार से एक झंडे को डेकोरेट किया जाता है, लोग अपने घरों को सजाते हैं और ऐसा माना जाता है कि इसके साथ स्प्रिंग सीजन आ जाता है, रबी की क्रॉप्स जो हैं वो पकने लग जाती हैं। ये भी माना जाता है कि इसी दिन जो भगवान ब्रह्मा हैं उन्होंने समय और यूनिवर्स को बनाया था। ये भी मान्यता है कि रावण को हराने के बाद भगवान राम अयोध्या आए थे, उसके बाद इसी दिन उनका राज्यारोहण किया गया था, कोरोनेशन किया गया था। फेस्टिवल्स एंड फोक डांस पे क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए यहाँ पर 2018 का ये प्रश्न है। चपचार कुट फेस्टिवल मिजोरम, खोंजम पर्व बैलेट मणिपुर और थांगता डांस सिक्किम। आपको बताना है कौन सा सही है कौन सा गलत। आंसर आपके सामने है, 20 का करेक्ट आंसर है, मतलब पहला और दूसरा तो करेक्ट है और गलत क्या है तीसरा, मतलब थांगता डांस सिक्किम का नहीं है। मैं नहीं बताऊंगा कहां का है, ये तो आप बताएंगे मुझे कमेंट बॉक्स में कि थांगता डांस किस राज्य से बिलोंग करता है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल राजा रवि वर्मा जी के बारे में है। राजा रवि वर्मा जी की एक पेंटिंग द्रौपदी वस्त्र हरण, इसका ऑक्शन होने वाला है, उम्मीद है कि 15 से 20 करोड़ के आसपास में बिकेगी। राजा रवि वर्मा जिनका जीवन काल 1848 से 1906 के बीच के रहा, इन्हें इंडियन आर्ट में एक बहुत ही ग्रेटेस्ट पेंटर के रूप में याद किया जाता है। इन्होंने यूरोपियन टेक्निक्स का इस्तेमाल किया इंडियन कंटेंट पे, मतलब कंटेंट इंडियन रहा लेकिन टेक्निक इन्होंने यूरोपियन इस्तेमाल की, and that was the reason कि बहुत ज्यादा पॉपुलर हुए। इनकी पॉपुलैरिटी के कुछ और भी कारण थे। इनकी जो प्रिंटिंग प्रेस थी उसके माध्यम से उन्होंने जो भी हिंदू देवी देवता थे या मंदिर थे उनका ह्यूमनाइज्ड डिपिक्शन किया और उसे कैनवस पर लेकर आए, जिसकी मदद से ये जो केवल प्रेयर्स में हुआ करते थे ये लोगों के घरों में पहुंच गए और देवी देवताओं की पूजा इन पेंटिंग्स के फॉर्म में होने लगी। एक बात और है, इन्होंने अफोर्डेबल लिथोग्राफ्स तैयार किए अपनी पेंटिंग्स के लिए। लिथोग्राफ्स क्या होते हैं? पत्थर पे आपने कुछ कार्विंग कर दी, उस पत्थर पे आप पेंट लगाइए और उसे प्रिंट कर दीजिए, मतलब इस प्रकार की पेंटिंग्स को बनाना बहुत आसान हो गया। तो चूंकि लिथोग्राफ्स के माध्यम से उनकी पेंटिंग्स को बनाया जाने लगा तो उसकी रीच बहुत बढ़ गई और इसके जरिए वो धीमे धीमे एक पब्लिक फिगर बन गया, बिकॉज उनकी पेंटिंग्स अब लोगों तक बहुत आसानी से पहुंचने लगी। हिंदू देवी देवताओं को उन्होंने एपिक्स और पुराणों में से उठाकर डिपिक्ट किया, जिसको लोगों ने बहुत ज्यादा हाथों हाथ लिया, सपोर्ट किया और वो भारत के कोने कोने में पहुंच गए और उनकी पेंटिंग्स को ऑब्जेक्ट ऑफ वर्शिप के रूप में देखा जाने लगा। उनके कुछ बहुत ही फेमस वर्क हैं, जैसे कि Damayanti talking to swan, Shakuntala looking for Dushyant, Nair lady adorning her hair और शांतनु एंड
मत्स्यगंधा। ये कुछ उनकी फेमस पेंटिंग्स के नाम है, पूछा जा सकता है कौन सी पेंटिंग किसकी है। 1904 में ब्रिटिशर्स ने, जो कॉलोनियल गवर्नमेंट हुआ करती थी, उन्होंने कैसरे हिंद गोल्ड मेडल, मेडल उन्हें ग्रांट किया। 2013 में उन्होंने, मतलब जो प्लैनेट मरकरी पर एक क्रेटर था उसे उनके ऑनर में नाम दिया गया राजा रवि वर्मा क्रेटर के नाम पर। ठीक है, तो 2013 में ये ऑनर उन्हें दिया गया। पेंटिंग्स वगैरह पे अक्सर प्रश्न पूछे जाते हैं यूपीएससी में। एक प्रश्न आपके सामने है जहां पे कहा गया है कि गुप्ता पीरियड में केवल दो ही नोन एग्जाम्पल्स हैं केव पेंटिंग के, जिनमें से पहला तो अजंता केव्स में है, बताइए दूसरा कहां है। ऑप्शंस हैं Bagh caves, Ellora caves, Lomas Rishi caves और नासिक केव्स। इसका जवाब क्या होगा? मैं तो कतई नहीं बताऊंगा, क्योंकि इसका जवाब आप मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स में। तो हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो सेक्रेड ग्रूव्स के बारे में है। ग्रूव्स का मतलब जंगल ही होता है और सेक्रेड का मतलब होता है पवित्र, मतलब ऐसे जंगल जो पवित्र हैं। इंडिया के जो सेक्रेड ग्रूव्स हैं वो धीमे धीमे कम होते जा रहे हैं, क्योंकि ह्यूमन पॉपुलेशन बढ़ रही है, बायोमास का रिमूवल हो रहा है, पोल्यूशन बढ़ता जा रहा है। दैट इज द रीजन कि जो फंक्शनल वैल्यूज हैं वो कम हो रही हैं और ग्रूव्स को नुकसान हो रहा है। सेक्रेड ग्रूव्स क्या होते हैं? सेक्रेड ग्रूव्स फॉरेस्ट के छोटे-छोटे टुकड़े होते हैं जिन्हें कोई कम्युनिटी प्रोटेक्ट करती है इस आधार पे कि वो उनके लिए रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जंगल अक्सर बहुत घरे, घने होते हैं जिनमें लता, क्लाइंबर्स, हर्ब्स, श्रब्स या ट्रीज पाए जाते हैं। बेसिकली उनका ऐसा मानना होता है कि उस जंगल में उनका कोई विलेज डेटी, गांव का कोई देवता, जिन्हें ग्राम देवता कहते हैं, वो निवास करते हैं। अक्सर ये ग्रूव्स किसी ऐसी नदी या वाटर सोर्स के किनारे होते हैं जिसमें हमेशा पानी रहे। तो ये हरे भरे पेड़ जो जंगल के हिस्से होते हैं जहां पर बढ़िया तरीके से जो लोग कम्युनिटी के लोग होते हैं वो उसे प्रिजर्व करते रहते हैं। जो सेक्रेड ग्रूव्स होते हैं वो एक प्रिमिटिव प्रैक्टिस है जिसके माध्यम से कम्युनिटी लेवल पे जो फॉरेस्ट हैं उन्हें प्रोटेक्ट किया जाता था। देखिए, प्रोटेक्टेड एरिया कैटेगरी में जो wild life protection amendment act 2002 आया उसमें सेक्रेड ग्रूव्स को शामिल कर लिया गया और यह भी कहा गया जो कम्युनिटी हेल्ड लैंड है उसे प्रोटेक्ट किया जाएगा जिसमें सेक्रेड ग्रूव्स भी शामिल हैं। तो कुल मिला के सेक्रेड ग्रूव्स को बचाने के लिए एक स्टैच्यूटरी प्रावधान कर दिया गया through this act of 2002। Sacred groves की में जो एक्टिविटीज होती है उन्हें रेगुलेट किया जाता है ताकि इन्हें बचाया जा सके। जैसे सेक्रेड ग्रूव्स में शिकार करना या पेड़ों को काटना पूरी तरीके से मना होता है। हालांकि हनी कलेक्शन या जो सूखे पेड़ हैं उनको काटने को लेकर अलाउ कर दिया जाता है। एनजीओज लोकल विलेजेस के साथ मिलकर इस प्रकार के जंगलों को बचाते हैं। देखिए, कई सारे केसेस में जो कम्युनिटी के मेंबर्स होते हैं वो इन ग्रुप्स को बचाने का प्रयास करते रहते हैं। ठीक है, तो परंपरागत रूप से ऐसा चला आ रहा है। वर्तमान में आपको लगभग 14,000 सेक्रेड ग्रूव्स इंडिया में मिल जाएंगे, जहां पर आपको रेयर फौना और फ्लोरा मिलेगा। इन सेक्रेड ग्रूव्स को अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग नामों से पुकारा जाता है। हो सकता है आपसे पूछ लिया जाए कि किस जगह पे इन्हें किस नामों से पुकारा जाता है। हालांकि काफी टफ हो जाएगा आपके लिए अगर ऐसा पूछा जाता है, स्टिल आप देख सकते हैं। बिहार में इन्हें कहा जाता है सरना, हिमाचल प्रदेश में देववन, कर्नाटका में देवरकाडू, केरला में कावू, मध्य प्रदेश में देव, महाराष्ट्र में देवराहत, देवराहाती या फिर देवराई, महाराष्ट्र में लाई उमंग, मेघालय में इन्हें लॉ क्यातंग या फिर असोंग खोसी कहा जाता है। राजस्थान में ओरान और तमिलनाडु में इन्हें कहा जाता है कोविल काडू या सर्पकाऊ। तो ये तो अलग-अलग राज्यों में इनके नाम हुए। अगला जो मामला है वो जगन्नाथपुरी टेम्पल का है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने उड़ीसा की सरकार से यह बोला कि आप अपनी जो बहुत ही एम्बिशियस स्कीम है श्री मंदिर परिक्रमा प्रोजेक्ट, उसको थोड़ा और इंप्रूव करिए, जिसके माध्यम से 12वीं शताब्दी के जगन्नाथपुरी टेम्पल को ब्यूटिफाई किया जा रहा है। ये पूरा प्रोजेक्ट कंट्रोवर्सी में रहा बिकॉज इसके लिए प्रोजेक्ट असेसमेंट नहीं किया गया कि इस प्रकार के प्रोजेक्ट का इस प्रकार के मॉन्यूमेंट पर प्रभाव क्या पड़ता है। खैर, बात करते हैं जगन्नाथपुरी टेम्पल के बारे में। वैष्णवाइट टेम्पल है जो कि भगवान जगन्नाथ को डेडिकेटेड है, उड़ीसा में लोकेटेड है, पुरी में। भगवान जगन्नाथ भगवान श्री कृष्ण का ही एक रूप माने जाते हैं। वर्तमान के इस टेम्पल को 10वीं शताब्दी में बनाया गया। ऐसा माना जाता है कि इसके पहले एक टेम्पल आर्किटेक्चर हुआ करता था, उसे ही रीबिल्ड करके जगन्नाथपुरी टेम्पल को बना दिया गया। इसे बनाया गया था ईस्टर्न गंगा डायनेस्टी के शासक जो पहले राजा थे अनंतवर्मन चोडगंग देव जी के द्वारा। जो पूरी टेम्पल है ये फेमस है एनुअल रथ यात्रा के लिए या चैरिट फेस्टिवल के लिए, जहां पे जो बहुत ही डेकोरेटेड रथ होते हैं वो जो प्रिंसिपल डेटीज हैं जगन्नाथपुरी टेम्पल के उनको कैरी करते हैं टेम्पल कार्स में। इसके आर्किटेक्चर की बात करें तो ये उड़िया स्टाइल में बना है, जिसे कलिंगा स्टाइल भी कहा जाता है। काफी मैग्निफिसेंट मॉन्यूमेंट है ये। 4 लाख स्क्वायर फीट का एरिया कवर करता है और फोर्टिफाइड वॉल्स हैं। 20 फीट ऊंची जो दीवारें हैं उन्हें मेघनद पाचेरी कहा जाता है, अगर मैं सही प्रोनाउंसिएट कर रहा हूं तो। फर्दर कुछ और वॉल्स हैं, छोटी वॉल्स हैं, जिन्हें कुर्मा भेद कहा जाता है। इस टेम्पल में बेसिकली आपको 4 प्रकार का आर्किटेक्चर मिलेगा। पहले फॉर्म में आते हैं देवला, जिन्हें टेम्पल के शिखर को कलिंगा आर्किटेक्चर में या उड़ीसा आर्किटेक्ट स्टाइल ऑफ टेम्पल में देवला कहा जाता है या देउल कहा जाता है। विमान जो गर्भगृह के ऊपर का स्ट्रक्चर होता है और गर्भगृह जिसे सैंक्टम सैंक्टोरम बोलते हैं, जहां पे डेटी को रखा जाता है, जहां पर रत्नवेदी होती है यानी थ्रोन ऑफ पर्ल्स, जिसमें ईश्वर का जो मूर्ति है उसे रखा जाता है, स्थापित किया जाता है। दूसरा हिस्सा होता है मुखशाला, जो फ्रंटल पोर्च होता है मंदिर का। तीसरा नाट मंदिर या नाट मंडप, जिसे ऑडियंस हॉल या डांसिंग हॉल आप बोल सकते हैं। और चौथा भोग मंडप, ऑफरिंग हॉल, जहां पे ऑफरिंग्स दी जाती हैं ईश्वर के लिए। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल डीनोटिफाइड, नोमैडिक और सेमी नोमैडिक ट्राइब्स के बारे में है। स्टैंडिंग कमेटी ने एक रिपोर्ट पार्लियामेंट को सौंपी है जहां पर डेवलपमेंट प्रोग्राम्स जो चलाए जा रहे हैं सरकार के द्वारा डीनोटिफाइड, नोमैडिक और सेमी नोमैडिक ट्राइब्स के लिए, उनके फंक्शनिंग को लेकर क्रिटिसाइज किया गया है। बोला गया है सरकार अच्छे से काम नहीं कर रही है। बात करते हैं ट्राइब्स के बारे में। डीनोटिफाइड, नोमैडिक और सेमी नोमैडिक ट्राइब्स ये सबसे ज्यादा वल्नरेबल और डिप्राइव्ड कम्युनिटीज मानी जाती हैं। क्या होते हैं ये? सबसे पहले डीनोटिफाइड ट्राइब यानी कि डीएनटी शॉर्ट में। डीनोटिफाई का मतलब ये होता है कि कभी इन्हें नोटिफाई किया गया होगा, कोई चीज तभी नोटिफाई की, डी नोटिफाई की जा सकती है जब उसे कभी नोटिफाई किया गया हो। तो इन्हें एक समय पर नोटिफाई किया गया था। किस रूप में नोटिफाई किया गया था? बॉर्न क्रिमिनल के रूप में नोटिफाई किया गया था। किसने किया था? अंग्रेजों ने किया था। अंग्रेजों ने यह कह दिया कि कुछ ट्राइब्स बाय नेचर क्रिमिनल होते हैं, इन्हें क्रिमिनल ट्राइब डिक्लेयर कर दिया गया, मतलब ये अपराध करते ही करते हैं। तो क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट ऑफ 1871 ब्रिटिशर्स लेके आए थे और उन्होंने कुछ ट्राइब्स को क्रिमिनल ट्राइब के रूप में नोटिफाई कर दिया। ये गलत था, ऑब्वियसली गलत था, और जब देश आजाद होगा तो हम ऐसी एक्टिविटीज को बिल्कुल बेयर नहीं करेंगे। तो जैसे ही देश ने आजादी पाई, जो अंग्रेजों ने इन ट्राइब्स को क्रिमिनल ट्राइब के रूप में नोटिफाई कर रखा था, हमने उन्हें डी नोटिफाई कर दिया, उसको रिवर्स कर दिया। And that is the reason कि इन्हें डी नोटिफाइड ट्राइब यानी कि डीएनटी कहा जाता है। इससे उन्हें रिकॉग्नाइज करना आसान होता है, उनके लिए वेलफेयर स्कीम्स वगैरह आसानी से चलाई जा सकती हैं। फिर मामला आता है नोमैडिक और सेमी सेमी नोमैडिक कम्युनिटीज का। ये वो लोग होते हैं जो एक जगह पे नहीं रहते, ये एक जगह से दूसरी जगह लिविंग के लिए घूमते रहते हैं। कुछ तो लगातार घूमते रहते हैं तो वो सिंपली नोमैडिक हो जाते हैं, कुछ कुछ समय के लिए एक जगह पे रुकेंगे दो चार महीने और फिर मूव कर जाएंगे, तो वो सेमी नोमैडिक होते हैं। उनके वेलफेयर के लिए क्या प्रयास किए जाते हैं? National commission for denotified nomadic and semi nomadic tribes को कंस्टिट्यूट किया गया 2006 में और इसे हेड किया बालकृष्ण सिद्धराम रेनके जी ने। इसे गवर्नमेंट ने एक नोटिफिकेशन के माध्यम से बनाया, मतलब ये कोई कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी तो नहीं है। Further scheme for economic development of DNT communities, जिसके माध्यम से उन्हें कोचिंग, हेल्थ इंश्योरेंस, लाइवलीहुड की फैसिलिटीज और फाइनेंशियल असिस्टेंस भी दिया जाता है ताकि वो अपने घर बना सकें, जो डीएनटी के मेंबर्स हैं उनके लिए। यहां पे देखिए एक बोर्ड भी बनाया गया, development and welfare board for denotified nomadic and semi nomadic communities. इसे 2019 में बनाया गया सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट ऑफ 1860 के तहत, जो ministry of social justice and empowerment के तहत काम करता है। इसके अलावा एक और कमेटी को बनाया गया है नीति आयोग के द्वारा, जिनके पास काम है कि वो इन कम्युनिटीज को आइडेंटिफाई करें। अगला आर्टिकल जो कि बाबू जगजीवन राम जी के बारे में है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने अभी हाल ही में उनके 115वें जन्म दिवस पर उन्हें याद किया। फ्रीडम फाइटर रहे थे। इनका जीवन काल 1908 से 1986 के बीच रहा। इन्हें लोग प्यार से बाबूजी के नाम से पुकारा करते थे। इंडिया के इंडिपेंडेंस के लिए एक्टिविस्ट की तरह कार्य किया इन्होंने और बिहार से एक पॉलिटिशियन के तौर पर भी रहे। इन्होंने स्टैब्लिश किया था all India depressed classes league, जिसके माध्यम से उन्होंने डिप्रेस्ड क्लासेस के लिए इक्वलिटी की बात की और उन्हें एक इक्वल स्ट्रेटा में लाने के प्रयास किए। 1935 में इस संस्था को बनाया गया था। जगजीवन राम जी ने कई सारे रविदास सम्मेलनों को भी आयोजित किया, जहां पर वो गुरु रविदास जयंती को सेलिब्रेट किया करते थे कलकत्ता की अलग-अलग लोकेशंस में। 1934 में उन्होंने अखिल भारतीय रविदास महासभा की भी स्थापना की कलकत्ता में। अक्टूबर 1935 में वो हैमंड कमीशन के सामने भी प्रस्तुत हुए रांची में और फॉर द फर्स्ट टाइम उन्होंने दलित्स के लिए वोटिंग राइट्स की डिमांड करी। बाबू जगजीवन राम जी महात्मा गांधी जी से बहुत ज्यादा प्रभावित थे और काफी एक्टिव रहे फ्रीडम स्ट्रगल में। उन्हें 10 दिसंबर 1940 को गिरफ्तार भी किया गया। एक बार उन्हें फिर से 19 अगस्त 1942 में गिरफ्तार किया गया क्विट इंडिया मूवमेंट में उनके पार्टिसिपेशन के लिए। 1946 में जवाहरलाल नेहरू जी के इंटरिम गवर्नमेंट में वो यंगेस्ट मिनिस्टर बने। कौन सा पद मिला उनको? उनको पद मिला लेबर मिनिस्टर का। जब 1971 में इंडो पाक वॉर हुआ, जिस समय बांग्लादेश एक नए देश के रूप में सामने आया, उस दौरान डिफेंस मिनिस्टर का पद किसके पास था? बाबू जगजीवन राम जी के पास था। उन्होंने भारत के डिप्यूटी प्राइम मिनिस्टर के पद के रूप में भी काम किया। उन्होंने इनफैक्ट उनकी आइडियोलॉजी को लोगों तक पहुंचाने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस ने बाबू जगजीवन राम नेशनल फाउंडेशन को भी स्टैब्लिश किया था। इनके बारे में बेसिक डिटेल्स अगर प्रश्न आएंगे तो यहां से आएंगे और आप कर लेंगे। अगला मामला लिंगराज टेम्पल के बारे में है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने अभी आपत्ति जताई है उड़ीसा गवर्नमेंट के एक ऑर्डिनेंस के ऊपर, जिसके माध्यम से वो 11वीं शताब्दी के लिंगराज टेम्पल जो कि भुवनेश्वर में है उसे एक स्पेशल लॉ के माध्यम से रेगुलेट करना चाहते हैं। उन्होंने ऑर्डिनेंस में एक प्रोविजन ये भी किया है कि 15 मेंबर की एक कमेटी होगी जो इस पूरे टेम्पल के कामकाज को देखेगी, जिसे हेड किया जाएगा जो एक हिंदू सीनियर हिंदू आईएएस ऑफिसर होंगे उनके द्वारा। इस मंदिर को 11वीं शताब्दी में बनाया गया था और फाइनेस्ट एग्जाम्पल माना जाता है प्योरली हिंदू टेम्पल्स का। यहां पर जो शिवलिंग आपको मिलेगा लिंगराज, उन्हें स्वयंभू कहा जाता है। ऐसी मान्यता है कि ये शिवलिंग स्वतः ही वहां पर आ गया था। दैट इज द रीजन कि काफी सिग्निफिकेंट टेम्पल बन जाता है। जो टेम्पल है वो टेम्पल आर्किटेक्चर का एक मार्वल माना जाता है, कलिंगा स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर का, जो कि उड़ीसा में काफी फ्लरिश हुआ। इस मंदिर के आसपास आपको 150 और छोटे-छोटे टेम्पल्स मिलेंगे और ये इंडियन आर्किटेक्चर के मास्टरपीस के तौर पे रिकॉग्नाइज किया जाता है। यहां आपको इस टेम्पल में मिलेंगे चार मेन हॉल्स, गर्भगृह, सैंक्टम सैंक्टोरम जहां पे डेटी की मूर्ति होती है, इस केस में शिवलिंग, यज्ञ मंडप जहां पे लोग प्रेयर करते हैं, नाट्य मंडप जहां पे पहले डांस या म्यूजिक परफॉर्म किया जाता था, एंड भोग मंडप जहां पे लोग प्रसाद अवेल करते हैं। आर्टिकल कुडावास के बारे में है। रिसर्चर्स ने अभी एक बुक को पब्लिश किया है, a place apart poems from Kodagu. ये बाइलिंगुअल एडिशन है जहां पर अपन्ना के 21 पोएम्स कलेक्ट किए गए हैं। बुक जो है ये इंडेंजर कुडावा टेक की लैंग्वेज जो है उसके बारे में लोगों को जानकारी देगा। कुडावाज एक एथनो लिंग्विस्टिक ग्रुप है। कर्नाटका का जो कुर्ग का रीजन है उसे ही आप कोडागू भी बोलते हो, वहां पर ये पाए जाते हैं। ये कुडावा लैंग्वेज बोलते हैं। हमेशा से ये लैंड ओनिंग एग्रीकल्चरिस्ट ग्रुप रहा है। इनके पास जमीन होती है, ये खेती करते हैं, ये अपने एंसेस्टर्स की वेपन्स की पूजा करते हैं। इनके कल्चर में वेपन्स का, हथियारों का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। And that is the reason कि भारत में ये एकमात्र ऐसी कम्युनिटी है जो बिना किसी लाइसेंस के फायर आर्म्स यानी कि गन्स कैरी कर सकती है।
Kalpoldu festival of alms, Kaveri Sankramana, worship of river Kaveri और पुत्तारी हार्वेस्ट फेस्टिवल, जिनके कुछ इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स हैं। कोडावा टेक की लैंग्वेज की बात करते हैं तो ये द्रविडियन ग्रुप की लैंग्वेज है, इसकी कोई स्क्रिप्ट नहीं है, बट धीमे धीमे इन्होंने कन्नड़ लैंग्वेज में लिखना सीख लिया। इस लैंग्वेज को इंडेंजर्ड लैंग्वेज की कैटेगरी में यूनेस्को ने डाला हुआ है। इनकी संख्या 2001 के सेंसस के अकॉर्डिंग एक लाख छाछठ हजार एक सौ सत्तासी लोगों की ही है जो इस लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल गुरु नभादास जी के बारे में है। हाल ही में पंजाब की सरकार ने इसे एक गैजेटेड हॉलिडे डिक्लेयर कर दिया है। पंजाब में गुरु नभादास जी को एक बहुत ही महत्वपूर्ण पर्सनालिटी के रूप में देखा जाता है, कारण भी हम समझ लेंगे। सोलहवीं शताब्दी के एक संत हुआ करते थे। पहले इनकी जयंती को रिस्ट्रिक्टेड हॉलीडेज की लिस्ट में रख दिया गया था, मतलब इस जयंती पर छुट्टियां नहीं होती थी, बट अभी पंजाब की सरकार ने जो नई गवर्नमेंट बनी है उन्होंने इसे एक गैजेटेड हॉलीडे बना दिया है। गुरु नभादास जी के बारे में बात करें तो इनका जन्म 8 अप्रैल 1537 को हुआ था। भद्राचलम जो गांव है गोदावरी नदी के किनारे, वर्तमान का जो तेलंगाना का रीजन है वहां पे। ये महासा कम्युनिटी से बिलोंग करते थे, जिन्हें डूम या दुमना कम्युनिटी भी बोलते हैं। ये शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी होती है, ठीक है। फर्दर बचपन से ही ये ऑर्फन रहे गुरु नभादास जी, जिनका वास्तविक नाम नारायण दास हुआ करता था। इनका झुकाव स्पिरिचुअलिटी की ओर हमेशा से रहा करता था। इनके माता पिता नहीं थे, दो रिलीजियस गुरु थे, अगार दास और कील दास। उन्हें ये एक गांव के पास मिल गए थे, तो ये दोनों ही गुरु इन्हें अपने साथ लेकर जाते हैं। वहां पे जो एक टेम्पल था घलता धाम का, उस जगह पे, और अभी वो नवादासी कम्युनिटी के लिए जयपुर में एक पिलग्रिमेज का सेंटर है। इस कम्युनिटी के लोगों को नवादासियास कहा जाता है। ये बेसिकली टोकरियां बनाते हैं बांस की, या कुछ सामान रखने के लिए कुछ बांस का बुन के तैयार कर देते हैं। गुरु नभादास जी ने भगत मल लिखा था एटीन, 1585 में। यहाँ पे 200 संतों की लाइफ स्टोरी का एक कंपाइलेशन है और फाइनली 1643 में उन्होंने अपनी अंतिम सांस ली। पंजाब में ये अक्सर विजिट किया करते थे। एक पंडोरी विलेज है गुरदासपुर डिस्ट्रिक्ट में, जहाँ पे दूम कम्युनिटी के लोग रहा करते थे, तो वहां पर उनका अक्सर आना जाना होता था, इसलिए पंजाब में भी लोग इन्हें बहुत ही आस्था के साथ देखते हैं।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल यक्षगान के बारे में है। कई सारे स्टूडेंट्स मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल, गुजरात, राजस्थान से खुद को एनरोल कर रहे हैं यक्षगान थिएटर में ट्रेनिंग के लिए। लोग इंटरेस्टेड हैं यक्षगान में, and that is the reason कि न्यूज में है। ये ट्रेडिशनल थिएटर है जो डेवलप हुआ दक्षिण कन्नड़, उडुपी, उत्तर कन्नड़, शिमोगा या जो वेस्टर्न पार्ट है चिकमंगलौर डिस्ट्रिक्ट का कर्नाटका में, और केरला का जो कसरगौड डिस्ट्रिक्ट है जो काफी प्रोमिनेंट है यक्षगान के लिए, उन जगहों पे, मतलब केरला, केरला और कर्नाटका, वहां पर यक्षगान आपको मिलेगा। विजयनगर एम्पायर के समय काफी ज्यादा फ्लरिश हुआ, थिएटर फॉर्म है ये याद रखिएगा। इसे जक्कुला वारू जी ने परफॉर्म करके पॉपुलराइज भी किया। इसमें आपको dance, music, dialogue, costume, makeup, stage technique सब मिल जाएगा। इसे कई बार आता बोल देते हैं या अता बोल देते हैं, जिसका मतलब सिंपली एक प्ले होता है। ये डस्क से डॉन तक, यानी कि सूर्यास्त से लेकर सूर्योदय तक परफॉर्म किया जाता है। इसमें रामायण, महाभारत, भगवत गीता और कई सारे एपिक्स जो हिंदू और जैन लिटरेचर्स के होते हैं, उनकी स्टोरीज को डिपिक्ट किया जाता है थ्रू यक्षगान। यहाँ पर देखिए 2017 में पूछा गया एक प्रश्न है, ये मणिपुरी संकीर्तन के बारे में है। ये एक सॉन्ग एंड डांस परफॉर्मेंस है।
कैम्बल्स एकमात्र म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है जिस, जिसमें, जिसका इसमें इस्तेमाल किया जाता है। ये लॉर्ड कृष्णा की लाइफ एंड डीड्स, उनके कार्यों को नरेट करता है। इस सवाल का जवाब तो मैं आपको नहीं देने वाला, क्योंकि इस सवाल का जवाब मुझे आप देंगे कमेंट बॉक्स में। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल पाम संडे के बारे में है। केरला में जो भी बिलीवर्स हैं क्राइस्ट की, उन्होंने पाम संडे को सेलिब्रेट किया। इसे जो होली वीक है उसकी शुरुआत मानी जाती है ईस्टर संडे के पहले। देखिए, ईस्टर का जो फेस्टिवल होता है वो ऑब्जर्व किया जाता है, मनाया जाता है। ऐसी मान्यता है कि उस दिन जीसस क्राइस्ट क्रूसिफाइड होने के बाद वापस से जिंदा हो गए थे। Palm Sunday Christian movable feast होता है, जो कि ईस्टर संडे के पहले का जो संडे होता है उस दिन मनाया जाता है। यहां पर जो जीसस क्राइस्ट जी की एंट्री थी जेरूसलम में, बहुत ही ग्लोरियस एंट्री थी, उसे ही याद किया जाता है और ये होली वीक का पहला दिन होता है। मान्यता है कि जब वो जेरूसलम में एंटर करने वाले थे तो उन्होंने अपने शिष्यों से दो गधों को मंगवाया। वो काफी कंफ्यूज थे क्यों मंगवाया जा रहा है, बट चूंकि क्राइस्ट ने कहा था तो उन्होंने बिना सवाल किए दो गधे उनके सामने प्रस्तुत कर दिए। उसके बाद वो एक गधे पर बैठ जाते हैं और उस गधे पर बैठकर वो जेरूसलम में एंटर करते हैं। वहां के जो लोग थे, जो उनके आने से बहुत ज्यादा खुश थे, उन्होंने जो पाम ट्री होता है उसके पत्तों को लेकर उन्हें welcome किया। ये जो एंट्री थी उनकी, वो एक किंग की तरह थी, एक राजा की तरह थी, एक शासक को इस प्रकार की जो ग्रैंड एंट्री है वो मिलती है। उसके बाद कुछ लोग उनसे नाराज भी हो गए थे कि आपके पास यह हक नहीं कि आप एक राजा की तरह व्यवहार करें, लेकिन फिर भी इस दिन, ये जो पूरा डे है, इस दिन को जो क्रिश्चियनिटी में बिलीव करने वाले लोग हैं वो सेलिब्रेट करते हैं जीसस क्राइस्ट के जेरूसलम की एंट्री को। हमारा next article global silk city network के बारे में है। बेंगलुरु पहली इंडियन सिटी बन गई है जिसे ग्लोबल सिल्क सिटी नेटवर्क में जगह मिल गई है। इसके माध्यम से जो आर्टिशियंस होते हैं, क्राफ्ट्समैन होते हैं, वो इन्फॉर्मेशन को एक्सचेंज कर सकते हैं और क्राफ्टमैनशिप की जो टेक्निक होती है उसे ट्रेड रिलेशन में इन्वॉल्व करके सीख भी सकते हैं। तेरह बेस्ट सिल्क प्रोड्यूसिंग सिटीज, नौ कंट्रीज इस पूरे नेटवर्क का हिस्सा हैं। यहां पर बेंगलुरु को ऐड किया गया, इसके ऐतिहासिक कारण है। International sericulture commission Lyon France में नाइनटीन फिफ्टीज में बनाया गया, दो हज़ार तेरह में बेंगलुरु में आया। बेंगलुरु को इंडिया की सिलिकॉन वैली भी कहा जाता है, जहां इनोवेशन और आईटी के हब के रूप में इसे एक्नॉलेज किया जाता है। एक उम्मीद यह भी है कि आने वाले समय में जो वेस्ट बंगाल का मुर्शिदाबाद डिस्ट्रिक्ट है उसे भी ग्लोबल सिल्क सिटी नेटवर्क में जगह मिलेगी, क्योंकि वहां पर भी बहुत अच्छी उन्नत किस्म के सिल्क तैयार किए जाते रहे हैं तीन सौ साल पहले से। जो बंगाल में मुर्शिदाबाद का एरिया है, जो उम्मीद है कि शामिल हो सकता है ग्लोबल सिल्क सिटी नेटवर्क में, मुगल रूल के समय में जब बंगाल में बंगाल के नवाब बने मुर्शीद कुली खान, जिन्होंने जैसे तैसे खुद को लगभग इंडिपेंडेंट ही कर दिया था जो उस समय के मुगल शासक थे उनसे, उन्होंने अपनी कैपिटल को ढाका से मुर्शिदाबाद में शिफ्ट कर दिया था, जो कि भागीरथी नदी के किनारे है। उसके बाद वो सिल्क सिटी के रूप में काफी तेजी से डेवलप हुआ। ठीक है,
हमारा next article megalithic stone jars के बारे में है, जिन्हें आसाम में खोजा गया है। आसाम के दीमा हसाओ डिस्ट्रिक्ट में कई सारे मेगालिथिक स्टोन जार यानी कि पत्थर के बर्तन खोजे गए हैं।
उम्मीद है इस तरीके से कि इंडिया का जो आसाम का रीजन है वो साउथ ईस्ट एशिया से जुड़ा रहा होगा किस कल्चरली किसी भी तरीके से। सेकेंड मिलेनियम बीसी यानी कि आज से 2200 साल पहले। ये जार कुछ ऐसे दिखते हैं। पत्थरों को बीच में से एक बर्तन नुमा आकृति दे दी जाती है। इसमें वो संभवतः अपनी ग्रीन्स या फिर कोई अन्य सामान स्टोर करके रखा करते होंगे। Megalithic stone jars for the first time 1929 में देखे गए थे, जब British civil servant James Philip Mills और जॉन हेनरी हटन ने इसे खोजा था। उसके बाद दीमा हसाओ डिस्ट्रिक्ट में आसाम के छह साइट्स खोजी गई। काफी लंबे समय तक डिस्कवरी बंद रही। 2014 में अगेन डिस्कवरी को शुरू किया गया। 2016 में हमें दो नई साइट्स मिली और 2020 में छह नई साइट्स खोजी गई। जो नुचू बोंगलो है वहां पर हमें 546 स्टोन जार्स मिले हैं। उम्मीद ये की जाती है कि ये दुनिया का सबसे बड़ा स्टोन जार साइट है। ये स्टोन जार्स कई सारे तो बिल्कुल लंबे और कुछ सिलिंड्रिकल हैं, as you can see that in the image. Further कुछ तो पूरी तरीके से जमीन के ऊपर है, कुछ को आधा जमीन में गाड़ा गया है, या फिर हो सकता है समय के साथ मिट्टी से वो कवर हो गए हों। 3 मीटर हाई और 2 मीटर वाइड इस प्रकार के हमें डेकोरेटिव कार्विंग वाले जार भी मिले हैं। स्टडी ये बता दी है कि कुछ ऐसे ही सिमिलर जार हमें लाओस और इंडोनेशिया में भी मिले हैं। दो साइट्स हैं जहां पर सिमिलर जार मिले हैं, तो इससे ऐसा लगता है कि मे बी वो कल्चरली लिंक्ड रहे हों। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल महावीर जयंती के बारे में है। प्राइम मिनिस्टर ने अभी हाल ही में महावीर जयंती के मौके पर लोगों को ग्रीट किया। भगवान महावीर की जो नोबल टीचिंग्स रही, स्पेसिफिकली पीस, कंपैशन और ब्रदरहुड की, उस पर भी संज्ञान लिया गया, बिकॉज दुनिया को आज इसकी सबसे ज्यादा जरूरत है। ये 24वें तीर्थंकर रहे जिन्होंने 23वें तीर्थंकर पार्श्वनाथ जी के बाद जगह ली। जैन टेक्स्ट के मुताबिक जो लॉर्ड महावीरा हैं उनका जन्म जो त्रयोदशी का दिन होता है चैत्र माह में, उस दिन हुआ था, 13वें दिन, ठीक है। मार्च या अप्रैल में यूजुअली ग्रेगोरियन कैलेंडर के अकॉर्डिंग इनका जन्म दिवस आता है। इस दौरान एक रथ यात्रा भी होती है जहां पर उनकी जो मूर्ति होती है उसे स्नान करवाया जाता है और उसे हम कहते हैं अभिषेक। जो जैन प्रेयर्स हैं जिसे आप स्तवन बोलते हैं उन्हें भी रिसाइट किया जाता है। भगवान महावीर का जन्म जो कुंडल ग्राम के राजा थे किंग सिद्धार्थ और जो रानी थी त्रिशला, उनसे हुआ था। त्रिशला जो महारानी थी वो लिच्छवी प्रिंसेस थी। 540 बीसी में इनका जन्म हुआ था वज्जी किंगडम में। आप बिहार में जो वर्तमान में वैशाली है वो वज्जी किंगडम की जगह हुआ करती थी और इनका जो जन्म है वो इक्ष्वाकु डायनेस्टी से था, मतलब वहीं से ही बिलोंग करते थे। कुछ लोग ऐसा भी मानते हैं कि इनका जन्म अहल्या भूमि में हुआ था, तो विवादित है ये मामला। इनका बाद में नाम वर्धमान पड़ गया। वर्धमान का मतलब होता है एक ऐसा व्यक्ति जो ग्रो करता है, लगातार वो ग्रो करते रहे अपने नॉलेज के बेसिस पे। उन्होंने 30 वर्ष की एज में, मतलब 30 इयर्स की एज में अपनी वर्ल्डली लाइफ को, सांसारिक जीवन को छोड़ दिया और 12 सालों के बाद उन्हें कैवल्य की प्राप्ति हुई, मतलब जो
ऑमनिसियंस है, अंतिम ज्ञान है, उसकी उन्हें प्राप्ति हो गई। उनकी बहुत इंपॉर्टेंट टीचिंग्स हैं पांच: अहिंसा यानी कि नॉन वायलेंस, सत्य ट्रुथ, अस्तेय नॉन स्टीलिंग चोरी ना करना, ब्रह्मचर्य यानी कि चेस्टिटी और अपरिग्रह नॉन अटैचमेंट या आवश्यकता से अधिक धन का संग्रह ना करना। इनकी टीचिंग्स को जैन अगमा कहा जाता है। इन्होंने चूंकि प्राकृत भाषा का इस्तेमाल किया, इसीलिए इनकी बातें दूर दूर तक पहुंची और लोगों ने इनकी बातों को आसानी से समझा भी। महावीर का जन्म ऐसा माना जाता है कि बहत्तर वर्ष की आयु में 468 बीसी में हुआ था, बिहार के राजगीर में, जो वर्तमान में राजगीर की जगह है, उस समय जो पावापुरी नाम की जगह थी वहीं पर उन्होंने अपनी अंतिम सांस ली थी। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए 2018 में एक प्रश्न पूछा गया था कि स्थानकवासी एक सेक्ट है, किससे बिलोंग करता है? ऑब्वियसली इसका जो जवाब था वो जैनिज्म था, बी था। हालांकि उस समय ये काफी टफ क्वेश्चन था कई सारे लोगों के लिए जिन्होंने सभी सेक्ट जैनिज्म के नहीं पढ़े हुए थे। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल वीर कुंवर सिंह जी के बारे में है। गवर्नमेंट तैयारी कर रही है उन्हें जो उनकी बर्थ एनिवर्सरी है 23 अप्रैल को, उस ओकेशन पर उन्हें याद किया जाए उस पर्पज से। ये उज्जैनिया क्लैन से बिलोंग करते थे, परमार राजपूत फैमिली से, जगदीशपुर के, जो वर्तमान में भोजपुर डिस्ट्रिक्ट में मिलेगा बिहार के। ब्रिटिशर्स के खिलाफ बिहार में फाइट को इन्होंने अच्छी तरीके से ऑर्गेनाइज किया। इन्हें पॉपुलरली वीर कुंवर सिंह के नाम से पुकारा जाता था। अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह था उसमें बिहार में जो लीड ली गई थी वो वीर कुंवर सिंह जी के द्वारा ही ली गई थी। जब ये ये लीड लेते हैं तो इनकी उम्र 80 साल थी, मतलब ये काफी बुजुर्ग अवस्था में पहुंच गए थे। यद्यपि इन्हें दो लोगों का साथ मिला था, इनके भाई बाबू अमर सिंह का और इनके commander in chief Hare Krishna Singh ji का। कहते हैं कि जो इनिशियल सक्सेस इन्हें मिली वो हरे कृष्ण सिंह जी की वजह से ही मिली और लगभग एक साल तक अंग्रेज इनसे परेशान रहे और एंड तक ये इनविंसिबल बने रहे। गुरिल्ला वॉरफेयर के मास्टर थे। 26 अप्रैल 1858 को इन्होंने अपनी अंतिम सांस ली। इनकी याद में उन्नीस सौ छियासठ में एक स्टैंप भी जारी किया गया था। उन्नीस सौ बानवे में वीर कुंवर सिंह यूनिवर्सिटी आरा में खोला गया। 2017 में वीर कुंवर सिंह सेतु ऑर्गेनाइज किया गया जो आरा को छपरा से जोड़ता है। 2018 में इनकी वन सिक्सटियथ एनिवर्सरी को ऑब्जर्व किया गया, उनकी डेथ एनिवर्सरी को बेसिकली, जहां पे हार्डिंग पार्क में उनकी मूर्ति को लगाया गया और उसका नाम बदल के वीर कुंवर सिंह आजादी पार्क रख दिया गया। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल गुरु तेग बहादुर जी के बारे में है। हमारे प्राइम मिनिस्टर उनके चार सौवें प्रकाश पर्व के मौके पर देश को एड्रेस करेंगे न्यू दिल्ली में रेड फोर्ट से। गुरु तेग बहादुर जी नौवें सिख गुरु थे। टोटल 10 सिख गुरु हुए हैं सिखिज्म में। 1621 से 1675 का इनका जीवन काल रहा। 1665 से 1675, 10 सालों तक इन्होंने सिखिज्म को लीड किया और सिख गुरु के पद पर रहे। अमृतसर में इनका जन्म हुआ था पंजाब में 1621 में। ये गुरु हरगोविंद सिंह जी के सबसे छोटे बेटे थे जो कि सिखिज्म में छठे गुरु रहे हैं। इनके 115 हाइम्स को श्री गुरु ग्रंथ साहिब में जगह दी गई है जो कि सिखिज्म का बहुत ही होली और मेन टेक्स्ट है।
ओरिजिनली इनका नाम था त्यागमल। इन्होंने जो ब्रेवरी दिखाई मुगल फोर्सेस के खिलाफ, गैलेंट्री जो दिखाई, उसके चलते इन्हें नाम मिला गुरु तेग बहादुर, या तेग बहादुर नाम दिया गया। गुरु तो लोग कहते हैं, चूंकि सिखिज्म में बहुत ही प्रोमिनेंट गुरु रहे हैं। इन्होंने आनंदपुर साहिब सिटी को भी बिल्ड किया। औरंगजेब के ऑर्डर पर इन्हें एग्जीक्यूट किया गया, इनकी शहीदी होती है। औरंगजेब छठा मुगल एम्परर था। सिख होली प्रेमाइसिस जैसे कि गुरुद्वारा सिसगंज साहिब, गुरुद्वारा रकाबगंज साहिब जो दिल्ली में है, ये उनके एग्जीक्यूशन और क्रिमेशन को मार्क करते हैं। उन्हें एग्जीक्यूट किया गया था गुरुद्वारा सिसगंज साहिब की जगह पे और उनका क्रिमेशन गुरुद्वारा रकाबगंज साहिब की जगह पे हुआ। हमारा next article cyclopean wall of Rajgir के बारे में है। बिहार की सरकार ने फ्रेश प्रपोजल्स भेजे हैं भेजे हैं आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को कि वो साइक्लोपियन वॉल को यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में लिस्ट करें। 40 किलोमीटर लंबी ये दीवार है राजगीर बिहार में। ये जो पुरानी राजगीर की सिटी थी उसे चारों ओर से इंसर्कल करती थी इन्वेडर्स से बचाने के लिए। मान्यता है कि ये 3 सेंचुरी बीसी के पहले की बनी है, मतलब आज से 300 साल से भी पहले इसे बनाया गया था। उस समय चूंकि बनाया गया था प्री मौर्यन एरा की ये दीवार है, तो बहुत अनड्रेस्ड स्टोन से बनाई गई है, मतलब ऐसा नहीं बहुत फ्रेश स्टोन से बनाया गया है इसको, लेकिन बहुत पुरानी वॉल है। और इस दीवार का जिक्र बुद्धिस्ट वर्क्स में भी हमें मिल जाता है। इसे नेशनली प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट बताया गया है एएसआई के अकॉर्डिंग, ऑलरेडी वो लिस्टेड है। और भी बातें ध्यान रखिए, यूनेस्को में दो वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं। पहला है आर्कियोलॉजिकल साइट ऑफ नालंदा महावीरा जो नालंदा में है, और दूसरा है महाबोधि टेम्पल जो बोधगया में है।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल करागा फेस्टिवल के बारे में है। काफी पुराना फेस्टिवल है। करागा को आप टेम्पल फेयर भी बोल सकते हो। खैर इसका मतलब कुछ और आता है, अभी मैं आपको बताता हूँ। ये बेंगलुरु में जो धर्मार्या स्वामी टेम्पल है वहां पर हर साल होता है। इसे एनुअली सेलिब्रेट किया जाता है चैत के महीने में, मार्च अप्रैल का समय होता है बेसिकली हिंदू कैलेंडर के अकॉर्डिंग। ये महाभारत जो एपिक है उससे जुड़ा हुआ है। द्रौपदी को ऑनर किया जाता है गॉडेस शक्ति के रूप में। ऐसा माना जाता है कि वो एक आइडियल वुमेन थी और उन्हें वर्शिप किया जाता है, उनके सम्मान में इस पूरे फेस्टिवल को ऑर्गेनाइज किया जाता है। जो वर्ड है करागा, इसका मतलब होता है एक अर्दन पॉट। बेसिकली एक पूरा स्ट्रक्चर होता है, एक अर्दन पॉट होता है यानी कि मिट्टी का बर्तन, उसके ऊपर एक फ्लोरल पिरामिड बना दिया जाता है फूल का, आप यहाँ इमेज में देख सकते हो। और एक जो आइडल है गॉडेस की उसको भी वहां पे लगाया जाता है। जो व्यक्ति इसे कैरी करता है उसे सिर पे रख के चलता है बिना उसे छुए। जो कैरियर होगा कोई भी हो, उन्हें वुमेन का अटायर लेना होगा, कंगन पहनने होंगे, चूड़ियां पहननी होंगी, मंगलसूत्र पहनना होगा और सिंदूर भी लगाना होगा। उसके बाद वो इस करागा को कैरी करेंगे। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल अल्लूरी सीताराम राजू जी के बारे में है। ये नाम आपने कई दफा हो सकता है पहले भी सुना हो, हो सकता है अभी तक आप में से ज्यादातर लोगों ने आर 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 या फिर ट्रिपल आर ये मूवी देख ली हो। इस मूवी में दो कैरेक्टर हैं, एक का नाम है राम और दूसरे कैरेक्टर का नाम है भीम। बेसिकली ये रंपा रिवेलियन से प्रभावित एक मूवी है। यद्यपि इसे एक फिक्शनल कैरेक्टर या एक फिक्शनल स्वरूप जरूर दिया गया है ताकि ये आपके लिए एंटरटेनिंग भी हो। यहाँ पे लेकिन जो दो कैरेक्टर्स हैं वो रंपा रिबेलियन के दो बहुत ही प्रोमिनेंट कैरेक्टर रहे हैं। अल्लूरी सीताराम राजू ये राम के कैरेक्टर में है, ठीक है। In fact I will say कि राम इनके कैरेक्टर में है, वो मैंने ऑपोजिट बोल दिया। तो अल्लूरी सीताराम राजू का जो कैरेक्टर है वो राम के कैरेक्टर के रूप में प्ले करवाया गया है और
कोमरम भीम, ये जो कैरेक्टर है इसे भीम के रूप में प्ले करवाया गया है इस पूरी मूवी में। तो ये जो अल्लूरी सीताराम राजू हैं वो ट्रिपल आर मूवी के रेफरेंस में भी काफी ज्यादा न्यूज में रहे हैं। हाल ही में जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट हैं श्री एम वेंकैया नायडू जी, उन्होंने इनके बर्थ प्लेस को विजिट किया। काफी प्रोमिनेंट और नोटेड फ्रीडम फाइटर रहे हैं श्री अल्लूरी सीताराम राजू जी, जो कि आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम से बिलोंग करते थे। 1897 से 1924 का इनका पूरा समय रहा है। इंडियन रिवोल्यूशनरी रहे जिन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ी। वर्तमान में जो आंध्र प्रदेश है वहां पर उनका जन्म हुआ था। एंटी ब्रिटिश एक्टिविटीज में इन्वॉल्व रहे 1882 के बाद से ही, जब मद्रास फॉरेस्ट एक्ट आया, जिसके तहत कई सारे आदिवासी कम्युनिटी के लोगों को जंगलों में उनकी जो एक्टिविटीज थी उनको बाहर कर दिया गया, रोक दिया गया। फर्दर जो उनकी एक ट्रेडिशनल एग्रीकल्चर प्रैक्टिस थी जिसे पोडू कहा जाता था, उसको भी अंग्रेजों ने रोक दिया था, जिससे ये काफी नाराज थे। डिसकंटेंट काफी ज्यादा बढ़ता गया और फाइनली जो ये डिसकंटेंट था वो रंपा रिबेलियन के रूप में 1922 में उभरा, जिसमें अल्लूरी सीताराम राजू जी ने भी एक प्रोमिनेंट रोल प्ले किया। इन्हें लोग मान्यम वीरुधु के नाम से पुकारते थे, यानी कि हीरो ऑफ द जंगल, इनकी जो हेरोइक एक्टिविटीज होती थी उसकी वजह से। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल कोंगू चोला एरा के हीरो स्टोन्स के बारे में है। आर्कियोलॉजिस्ट जो काफी ज्यादा इंटरेस्टेड रहते हैं इस प्रकार के डिस्कवरी में, उन्होंने हाल ही में 3 हीरो स्टोन्स खोजे हैं। बताया जा रहा है कि ये 11वीं और 12वीं शताब्दी के हो सकते हैं, जो कि कोंगू चोला के रूल के दौरान के पॉसिबली हैं। तमिलनाडु के कोयम्बटूर डिस्ट्रिक्ट में इनको खोजा गया है। इन हीरोज में से जो 3 स्टैचूज मिले हैं उनमें एक काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि थलाई बली सिरपम जी का है। यहां पर इस स्कल्पचर में बेसिकली वो दो तलवारों से खुद को सेक्रीफाइस कर रहे हैं एक रिचुअल के दौरान, और उसी को इस स्टोन में डिपिक्ट किया गया है। तमिलनाडु में जो हीरो स्टोन्स हैं वो मेमोरियल्स हुआ करते थे जिन्हें इरेक्ट किया जाता था पुराने समय में, ऐसे हीरोज के लिए जिन्होंने या तो युद्ध में अपनी जान गंवा दी या फिर वो कैटल रेड्स में अपनी जान गंवा देते थे। कैटल रेड्स मतलब कि मवेशियों के लिए रेड करना, हमला करना, काफी इंपॉर्टेंट हिस्सा होता था उनके जीवन का, क्योंकि कैपिटल जो होता था यानी कि मवेशी सोर्स ऑफ वेल्थ होते थे। तो आसपास के कबीलों में जो भी गाय भैंस बकरियां हैं रेड करके उन्हें पकड़ के लेके आ जाते थे आसपास के जो ट्राइबल क्लैंस होते थे वो। और इस दौरान जो दूसरा क्लैन होगा या फिर जो ग्रुप होगा वो प्रोटेक्ट करेगा उनको, तो कॉन्फ्लिक्ट होगा। इन दैट केस किसी व्यक्ति के जान जाने की पूरी संभावना रहती थी। कुल मिला के काइंड ऑफ एक छोटी सी बैटल हो जाती थी। तो पास्टरल Society का काफी इंपॉर्टेंट हिस्सा होता था कि कैटल्स के लिए रेड करना। तो उस दौरान भी कई सारे लोग अपनी जान गंवाते थे और उन्हें उनकी कम्युनिटी के लोग हीरो का दर्जा देते थे। इनफैक्ट संगम लिटरेचर्स में भी कहते तो ये हैं कि इस प्रकार के हीरो स्टोन्स को बनाने की शुरुआत तो आयरन एज या उसके पहले ही शुरू हो गई थी। संगम लिटरेचर्स में भी इस प्रकार के हीरो स्टोन्स का जिक्र है जिनको लोग ऑब्जेक्ट ऑफ वर्शिप मानते थे। तोलकाप्पियम में भी हीरो स्टोन्स के इरेक्ट करने के प्रोसीजर के बारे में जानकारी है। हीरो स्टोन जो संगम एज में बनाए जाते थे उसमें बेसिकली कोई पिक्चर तो नहीं होती थी, तमिल या ब्राह्मी में इंस्क्रिप्शंस होते थे जिसमें उन हीरोज के बारे में लिख दिया जाता था। लेकिन संगम एज के बाद जो इरेक्शंस किए गए वहां पे स्कल्पचर्स भी दिए जाने लगे, मतलब इमेजेस ड्रॉ की जाने लगी जो भी डिस्क्रिप्शन होता था उसके साथ साथ। जो पोस्ट संगम एज के हीरो स्टोन्स हैं बेसिकली पल्लव पीरियड के, वो बड़ी संख्या में हमें ऐसे रीजन्स में मिलते हैं जहां पर पहले मवेशियों को पाला जाता था। ये जो हीरो स्टोन्स होते थे इनमें इंस्क्रिप्शंस, हीरोज के नाम और या फिर उनकी इमेज, उसे भी डिपिक्ट किया जाता है। कोंगू चोलास की बात करें तो एक हाइपोथेसिस है कि कोंगू चोलास जो कंदरादित्य थे उनके डिसेंडेंट्स हुआ करते थे। कंदरादित्य जी 950 से 947 के बीच में थे और ये परांतक चोला वन के बेटे थे। इंपीरियल चोला लाइन जो मेन चोलास का पूरा शासन था उसमें ये परांतक चोला वन के बेटे हुआ करते थे, उन्हीं के डिसेंडेंट्स के तौर पे कोंगू चोलास आते हैं। इनके बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी हमारे पास है नहीं, लेकिन कंदरादित्य जो राजकिशारी पेरुवल्ली इंस्क्रिप्शन है वहां पर कोंगू चोलास के बारे में जानकारी मिलती है और वही इस पूरे हाइपोथेसिस का बेसिस भी है। पहले कोंगू चोला रूलर के तौर पे वीर चोल वन को रिकॉग्नाइज किया जाता है जिनका शासन 1942 से 1980 के बीच में था। हमारा next article international day for monuments and sites के बारे में है। हर साल 18 अप्रैल को ये डे ऑब्जर्व किया जाता है। कॉमनली इसे वर्ल्ड हेरिटेज डे भी कहा जाता है। 18 अप्रैल को हर साल इसे मनाते हैं। 1982 में इसका प्रस्ताव रखा था इकोमॉस ने, यानी कि international council on monuments and sites ने। 1983 में यूनेस्को ने इसे अप्रूव भी कर दिया। इसके माध्यम से हम हिस्ट्री और कल्चर के बारे में जो मॉन्यूमेंट्स हैं उनके संबंध में अवेयरनेस रेज करते हैं। इस बार की थीम रही heritage and climate, world heritage site. United Nations और यूनेस्को दोनों मिलकर रिकॉग्नाइज करते हैं दुनिया में जो भी इंपॉर्टेंट साइट्स हैं, जो ह्यूमैनिटी के लिए इंपॉर्टेंट है, जिनकी कल्चरल या फिजिकल सिग्निफिकेंस है, उसे साइट के तौर पर रिकॉग्नाइज कर लिया जाता है। यहाँ पर ये रिकॉग्निशन एडमिनिस्टर किया जाता है यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी के द्वारा, जिसमें यूनेस्को के 21 मेंबर होते हैं, जिन्हें जनरल असेंबली में से ही इलेक्ट किया जाता है। जो साइट है वो तो रहती लीगली उसी देश की है, लेकिन यूनेस्को मानता है कि दुनिया के लिए भी इंपॉर्टेंट है, तो वो उसे प्रिजर्व करने की कोशिश करते हैं। कोई भी साइट इसमें शामिल हो सकती है अगर वो पहले से ही क्लासिफाइड लैंडमार्क है, उसकी कुछ कल्चरल या फिजिकल सिग्निफिकेंस है। भारत में वर्तमान में 40 यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। सबसे लेटेस्ट है गुजरात का धौलावीरा, जो कि एक हड़प्पन सिटी है। ये 40वीं वर्ल्ड हेरिटेज साइट इंडिया की बनी। कंचनजंगा नेशनल पार्क जो कि सिक्किम में है, ये इंडिया की एकमात्र मिक्स्ड वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल चेन्नाकेशवा टेम्पल के बारे में है। काफी पुरानी परंपरा है कर्नाटका के बेलूर में जो बहुत ही ऐतिहासिक चेन्नाकेशवा टेम्पल है, वहां पर जब एक रथ यात्रा निकलती है तो कुरान के कुछ वर्सेस रिसाइट किए जाते हैं। ये परंपरा काफी पुरानी है। जिन्होंने अभी इसे रिसाइट किया उन्होंने कहा कि उनके पिता और उनके पिता इसे रिसाइट किया करते थे और उनके बाद उनके बेटे इसे रिसाइट करेंगे। ये काइंड ऑफ रिलीजियस हार्मनी को पोर्ट्रे करता है कि एक हिंदू टेम्पल की रथ यात्रा में कुरान के वर्सेस को परंपरा के रूप में बहुत लंबे समय से रिसाइट किया जाता रहा है, जबकि वर्तमान में आपको कई सारी जगहों पर कम्युनल हार्मनी की खराब स्थिति दिख रही होगी। 900 साल पुराना चेन्नाकेशवा टेम्पल आपको विजयनगर स्टाइल में मिलेगा। होयसल किंग विष्णुवर्धन ने इसे बनवाया था।
1116 एडी में उन्होंने चोलास के खिलाफ एक बैटल लड़ी थी, बैटल ऑफ तलकल, जिसमें उन्हें जीत हासिल हुई थी। उसके बाद इस मंदिर को बनवा के इसे विजयनगर टेम्पल नाम दे दिया गया था। 12वीं शताब्दी का जो ये टेम्पल है ये सॉफ्ट सोप स्टोन से बनाया गया है, क्योंकि ये पत्थर थोड़े नरम होते हैं और इन पर कार्विंग करना आसान होता है। दो क्राफ्टमैन थे इसमें, दसोजा और चवना, ये पिता और पुत्र थे, तो डुओ था इनका। इन्होंने इस पूरे जो मंदिर है उसे तैयार किया। ये कल्याण चालुक्य आर्ट का जो सेंटर है वहां से बिलोंग करते थे। बेलूर की बात करते हैं, इसे वेलापुरी, वेलूर, बेलापुर कई सारे नामों से पुकारा जाता था। यागाची रिवर के किनारे ये लोकेशन है। होयसल्स की ये पहली कैपिटल भी हुआ करती थी। इसे काफी पवित्र स्थान माना गया है। इसे अर्थली वैकुंठ या विष्णु जी का, भगवान जो विष्णु हैं उनका घर बताया जाता है, या दक्षिण वाराणसी, सदर्न होली सिटी, जो वाराणसी आपको नॉर्थ में मिलता है, उत्तर प्रदेश में दक्षिण का बनारस इसे कहा जाता है। तो पवित्र जगह है, ऐसी मान्यता है। हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो मलचा महल के बारे में है। दिल्ली की गवर्नमेंट ने प्लान किया है कि वो फोर्टीन सेंचुरी के इस मॉन्यूमेंट को फिर से रिनोवेट करेंगे। दिल्ली में रहने वाले बहुत सारे लोगों को ये पता नहीं होगा कि दिल्ली के सेंटर में जंगल में ये एक मलचा महल एग्जिस्ट करता है। लोग समटाइम्स इसे हॉन्टेड भी बोलते हैं कि यहाँ पे भूत रहते हैं। 1325 में उस समय के सुल्तान फिरोज शाह तुगलक ने, यानी कि एफएसटी ने इसे बनवाया था। तब इसका इस्तेमाल हंटिंग लॉज के तौर पे होता था। वो जंगलों में जाते थे शिकार करने, तो यहीं पे ठहरते थे। बाद में ये जो अवध के नवाब के डिसेंडेंट्स यानी कि वंशज हैं उनका घर भी बन गया, ऐसा कहा जाता है। बाद में देखिए इसका नाम विलायत महल रख दिया गया, बिकॉज बेगम विलायत महल जो अवध की थी, उन्होंने ये क्लेम किया कि वो अवध की रॉयल फैमिली से बिलोंग करती हैं। बेसिकली जब प्रीवी पर्स को खत्म कर दिया इंदिरा गांधी जी ने, तो उनके पास लाइवलीहुड के मीन्स रह नहीं गए। पहले तो पेंशन मिलती थी, वो बंद हो गई। तो उन्होंने काफ़ी लंबे समय तक प्रोटेस्ट किया। दिल्ली में जो स्टेशन है उसका एक जो वीआईपी लॉज है उसको उन्होंने पकड़ लिया था, वहीं पर रह के वो प्रोटेस्ट कर रही थी। जानकारी जब इंदिरा गांधी जी को लगी तो उन्होंने कहा कि हम आपको कोई रेसिडेंस दे देंगे क्योंकि हमारी वजह से आप डिस्प्लेस हो रहे हो। तो उनको जो डीडीए के फ्लैट्स हैं वो देने की कोशिश की गई कि वो वहाँ पे रह लें, लेकिन वो लोग काफ़ी लंबे समय से ऐसे एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टीज़ में रहे थे तो वो वहाँ रहना नहीं चाहते थे। उन्होंने कहा आप, आप हमें कोई ऐसी जगह दीजिए जो आइसोलेटेड हो, जहाँ पे हम शांति से रह सकें। तो 1995 में फाइनली उन्हें ये मलचा महल दे दिया गया। तो उन्होंने अपना एक लंबा समय मलचा महल में बिताया। फिरोज शाह तुगलक एफएसटी की बात करते हैं। 1309 में इनका जन्म हुआ था और दिल्ली की थ्रोन को इन्होंने अवेल किया सल्तनत पीरियड में। मोहम्मद बिन तुगलक जो इनके कजिन थे, उनके डिमाइस के बाद सत्ता एफएसटी यानी कि फिरोज शाह तुगलक को मिली। ये तीसरे रूलर थे तुगलक डायनेस्टी के। तुगलक डायनेस्टी ने 1320 से 1412 के बीच में रूल किया और यहाँ पे जो फिरोज शाह तुगलक थे इनका कार्यकाल या जीव जो भी रेन था वो 1315 से 1388 के बीच था। इन्होंने जजिया को इम्पोज किया था। जजिया या जिजिया ये पर कैपिटा ईयरली टैक्सेशन होता है जो नॉन मुस्लिम्स को पे करना होता था। अगर वो अपने रिलीजन को फॉलो करना चाहते हैं तो उन्हें ये पे करना होगा।
इन्होंने ही प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस की शुरुआत की थी। मतलब अगर कोई सोल्जर या जो आर्मी ऑफिसर्स हैं वो नहीं जाना चाहते आर्मी को सर्व करने के लिए तो अपने बेटे या बच्चे को भेज सकते थे। ये ऑप्शन उनको दिया गया था। हालांकि उन्हें सैलरी नहीं मिलती थी, बदले में उनको जमीन दे दी जाती थी जिससे वो अपना खर्च चलाते थे। ब्रिटिशर्स ने एफएसटी को यानी फिरोज शाह तुगलक को father of the irrigation department कहा था, because उन्होंने बहुत सारी नहरें खुदवाई थी और इसमें जो इनका कंट्रीब्यूशन था वो रिमार्केबल था।
आइए अब बात कर लेते हैं बामियान बुद्धा के बारे में। अब आप सभी को पता होगा ये अफगानिस्तान में लोकेटेड है और हाल फिलहाल में अफगानिस्तान में तालिबान गवर्नमेंट चल रही है। अब क्योंकि तालिबान गवर्नमेंट को इन्वेस्टमेंट चाहिए अपनी कंट्री के अंदर, तो चाइना की इस इन्वेस्टमेंट को हासिल करने के लिए ये बामियान बुद्धा को प्रिजर्व करने की कोशिश कर रहे हैं। ऑल्दो एक बार पहले भी जब आपके तालिबान का रूल हुआ करता था अफगानिस्तान में 2001 के समय, उस समय इन स्टैचूज़ को डिस्ट्रॉय करने की बात की गई थी, मतलब बम से उड़ाया भी गया था। आप ये देख रहे हैं ये स्टैचू का जैसे यहाँ पर मुंह है ये काफ़ी डिसफिगर कर दिया गया है, ये यहाँ पर लेग्स के ऊपर इम्पेक्ट देखने को मिल रहा है। तो कुछ इस तरह से इसे डिस्ट्रॉय करने की कोशिश की गई थी तालिबान के द्वारा 2001 में, जिसके बाद 2003 में इन्हें यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा मिल गया था। लोकली इन स्टैचू को सलसाल और समामा कहा जाता है। एक चीज़ जो आपको याद रखनी है वो ये है कि गुप्ता, ससायन और हेलेनिस्टिक आर्किटेक्चर स्टाइल है या आर्टिस्टिक स्टाइल है, उसका कॉन्फ्लुएंस देखने को मिलता है इन मूर्तियों में। और इसे 5वीं सदी में बनाया गया था और ये लोकेटेड है आपकी हिंदू कुश के सेंट्रल हाईलैंड में। तो इस आर्टिकल में इतना ही। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। अब भारत में इंडिजिनस स्पोर्ट्स को, रूरल इंडिजिनस स्पोर्ट्स को प्रमोट करने के लिए हमने शुरू किया है खेलो इंडिया स्कीम। अब जैसे कि आप सभी जानते हैं कि हेल्थ इज वेल्थ, तो यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ यूथ की ये कोशिश है इस सेंट्रल सेक्टर स्कीम के थ्रू कि हम यूथ के अंदर लोकल स्पोर्ट्स को प्रमोट कर सकें, क्योंकि होलिस्टिकली डेवलपमेंट के लिए स्पोर्ट्स खेलना भी बहुत ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर इसी चीज़ के ऊपर एम्फेसाइज किया जाता है। अब जैसे कुछ स्पोर्ट्स हैं जो प्रमोट किए गए हैं इसके थ्रू, जैसे मलखम जो एक तरह का योगा जिम्नास्टिक मार्शल आर्ट है। अब इसमें कई बार हम पोल, रोप और बिना किसी सहारे के भी इस एक्सरसाइज को परफॉर्म करते हैं। जैसे कई बार आपने देखा होगा इंसान ऐसे एक पोल सा होता है, उसके साथ लाइक ऊपर लात ऐसे रख के खड़ा हो जाता है, उसके ऊपर एक्सरसाइज वगैरह करता है, मार्शल आर्ट ट्रिक्स वगैरह दिखाता है, तो दैट इज मलखम। दूसरा आपका कलारी पयट्टू, अब ये केरला का है, इनका नाम याद रखना, मैच द फॉलोइंग टाइप आपको आ सकता है इसके ऊपर क्वेश्चन, बाकी ज़्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। ये एक तरह का आपका मार्शल आर्ट है और इसमें भी आप अलग-अलग टेक्निक का यूज़ करते हैं, जैसे फिजिकल बॉडी एक्सरसाइज, आप स्टिक के साथ लड़ रहे हैं, आप तलवार के साथ लड़ रहे हैं, तो ये अलग-अलग टाइप इसके हो सकते हैं। तीसरा आपका गटका जो पंजाब में खेला जाता है।
ये भी एक तरह का ट्रेडिशनल मार्शल आर्ट फॉर्म है जो सिख गुरु के साथ एसोसिएटेड है। अब एक बात बता दूं, इसकी जो शेप है कुछ ऐसी है, रोप से बना हुआ है और कुछ ऐसे चक्र की तरह दिखता है ये। इसके अलावा कई बार स्टिक या सोटी का इस्तेमाल किया जाता है तलवार के तौर पर, ताकि जो एक दूसरे के साथ लड़ाई है उसे यहाँ पर दर्शाया जा सके। नाउ थंगता आपका मणिपुर का मार्शल आर्ट है, लोकल वहाँ का। इसके अलावा योगासन के बारे में आपको पता होगा, यहाँ पर मेडिटेशन के पोज वगैरह के बारे में बात की जाती है, जैसे पद्मासन हो गया, सिद्धासन हो गया, आपका वज्रासन हो गया, कुछ इस तरह के पोजेस को यहाँ पे प्रमोट किया जाता है। इससे ऐसे और भी बहुत से आपके पोज हो सकते हैं। सिल्मा, सिलम्बम अभी तमिलनाडु का आपका वेपन बेस्ड मार्शल आर्ट है, इसको श्रीलंका में भी और मलेशिया में भी प्रैक्टिस किया जाता है। Now let us come across the next article, National Film Development Corporation. अभी रिसेंटली इसे बनाया गया है। चार आपकी बॉडीज हुआ करती थी, जैसे film division, directorate of film festival, National Film Archive of India, Children's Film Society. अब इन चारों के काम जो थे वो अलग-अलग थे, अब इन्हें मर्ज कर कर एक ही बना दिया गया है। मतलब अब ये चार अलग-अलग बोर्ड नहीं है आपके। जैसे अगर बात करें फिल्म डिवीजन, इसको 1948 में बनाया गया था और इसको काम ये दिया गया था कि जो भी आपकी डॉक्यूमेंट्रीज वगैरह हैं या मैगजीन्स वगैरह हैं उनको कहीं ना कहीं लाइक सिनेमैटिक रिकॉर्ड के तौर पे यहाँ पर रखा जाता था, उनको रखा भी जाता था और साथ के साथ उनकी वैल्यू एडिशन के ऊपर भी काम किया जाता था। Now if we talk about Children's Film Society, तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि ये ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन है जो 1955 में बनी थी और इसका काम क्या है, वैल्यू बेस्ड एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करना बच्चों को। मतलब जैसे आप देखते हैं ना लोम, चालाक लोमड़ी की कहानी या कुछ ऐसे से आपकी स्टोरी लाइन वगैरह होती है, तो उनको यहाँ पर प्रमोट किया जाता है। तीसरा है आपका डायरेक्टरेट ऑफ फिल्म्स। अब ये जो डायरेक्टरेट ऑफ फिल्म है ये 1973 में बना था और इसका काम ये है कि प्रमोट करे इंडियन फिल्म्स को और कल्चरल एक्सचेंज को। साथ के साथ जो ये लास्ट है आपका National Film Archive of India, इसे स्टैब्लिश किया गया था 1964 में और इसका ऑब्जेक्टिव ये है कि एक्वायर करता है और प्रिजर्व करता है सिनेमैटिक हेरिटेज ऑफ इंडिया। मतलब कहीं ना कहीं जो हम इतनी डाइवर्स फिल्म बनाते हैं, जैसे हरिश्चंद्र आपको याद होगा, हमारी सबसे पहली फिल्म थी I guess, तो वो यहाँ पर ही प्रिजर्व करके रखी गई होगी। तो इसके बारे में इतना ही जानना ज़रूरी था। अब थोड़ी बहुत बातें हम नेशनल फिल्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन के बारे में भी कर लेते हैं। अब इससे बेनिफिट क्या होगा? पहली चीज़, अभी तक आपको बहुत सा ओवरलैप देखने को मिल रहा था ये जो आपके डिपार्टमेंट्स हैं इनकी वर्किंग में, क्योंकि जैसे कोई हो सकता है आपकी एंटरटेनमेंट फिल्म भी हो, बच्चों के लिए भी हो, तो बहुत सा काम ओवरलैप कर रहा था, तो जिसकी वजह से इनकी वर्किंग में कमी देखने को मिल रही थी। तो यहाँ पर कोशिश ये की गई है कि इनकी वर्किंग को इम्प्रूव किया जा सके।
साथ ही साथ जो हमारे पास लिमिटेड रिसोर्सेज है उसे एफिशिएंटली हम यूटिलाइज कर सकें और ज़्यादा सिनर्जी ला सकें, हम कोऑर्डिनेशन बेटर कर सकें सारी आपकी फिल्म बॉडीज़ के बीच में, और साथ के साथ एक बैलेंस एस्टैब्लिश कर सके ताकि जो आपके इंडियन सिनेमा की डेवलपमेंट है उसे हम और बेटर कर सकें। मोर और लेस अगर हम बात करें नेशनल फिल्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन की, तो ये सेंट्रल पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है जो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन के अंडर आती है और ये 1975 में इस्टेब्लिश की गई थी। और इसका काम ये है कि ये प्लान करता है और प्रमोट करता है इंडियन सिनेमा को। तो यहाँ पर इस आर्टिकल में इतना ही, धन्यवाद।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.